के संस्थापक पैगंबर मोहम्मद साहब को माना जाता है। ठीक है, इनका जन्म जो हुआ था, इनका जन्म हुआ था पाँच सौ सत्तर ईस्वी में। कहाँ पे? मक्का नामक स्थान पे इनका जन्म पाँच सौ सत्तर ईस्वी में हुआ था और जो जन्म इनका हुआ था वो कुरैशी जनजाति में हुआ था। ये नेट में भी क्वेश्चंस पूछे जाते हैं और आपके ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस के लिए भी ठीक है, है ना, इतिहास के सिलेबस के लिए भी इम्पोर्टेंट है। तो आप इसको याद रखिएगा कि पैगंबर मोहम्मद साहब इस्लाम धर्म के प्रवर्तक थे, चीफ यही थे, इन्होंने ही ईस्लाम धर्म को प्रसारित किया। और इनका जन्म मक्का में 570 ईस्वी में कुरैशी जनजाति में हुआ था। इनके पिता का नाम अब्दुल्ला था और ये जो इनके पिता थे, ये इनके पिता मोहम्मद साहब के जन्म के पहले ही इनकी क्या हो गई थी, मृत्यु हो गई थी। ठीक है, इनकी माता का नाम अमीना था और माता जी का भी स्वर्गवास शीघ्र ही इन जब मोहम्मद साहब छः वर्ष के हुए तो इनकी माता जी का स्वर्गवास हो गया था। मतलब जब मोहम्मद साहब छः वर्ष के हुए तो इनकी माता जी का भी स्वर्गवास हो गया। अब इस कंडीशन में ना तो पिताजी बचे ना माता जी बची, तो अब इस कंडीशन में जरूरी था कि इनका लालन पालन कौन करे। तो लालन पालन की जिम्मेदारी इनके चाचा अबू तालिब ने उठाई और इनके चाचा ये लोग, इनकी आर्थिक स्थिति भी बहुत कमज़ोर थी, परंतु उसके बावजूद भी चाचा ने इनका जो है लालन पालन किया। और जब ये 25 वर्ष के हुए तो इन्होंने 40 वर्षीय खदीजा नाम की एक महिला से विवाह कर लिया और उसके साथ वे जीवन यापन करने लगे। परंतु जब मोहम्मद साहब की उम्र 40 वर्ष हुई तो इनका मन अपने वैवाहिक जीवन में नहीं लगा, घर बार में नहीं लगा और इनको ऐसा जिक्र मिलता है कि जिब्राइल फरिश्ता जो है, एक जिब्राइल फरिश्ता था, उसने इनको संदेश दिया मोहम्मद साहब को कि आपका जन्म पृथ्वी पर इसलिए नहीं हुआ है कि आप अपना घर बसाइए, आप अपने परिवार में मस्त रहिए, बल्कि आपका जन्म इसलिए हुआ है कि ईश्वर ने आपको इस पृथ्वी पर इसलिए भेजा है कि आप यहाँ पर एक नए धर्म को प्रचारित करिए, प्रसारित करिए, एक नए धर्म की स्थापना करिए, एक नवीन धर्म की स्थापना करिए। तो उस चीज़ को सुनकर इनका मन धर्म की ओर अग्रसर हुआ और आगे चलकर इन्होंने ईश्वर की बात को स्वीकार की या नबी या अल्लाह के बात को स्वीकार की। क्योंकि पहले ये नबी या अल्लाह जैसे शब्द नहीं थे, चूँकि इस्लाम धर्म था नहीं, ये चीज़ें बाद में डाल दी गई। इसलिए आप ये मत सोचिएगा कि जब इस्लाम धर्म था ही नहीं तो नबी या अल्लाह का कॉन्सेप्ट कहाँ आ गया। ठीक है, ये तो बाद में उसको एक ईश्वर को या को एक नाम दिया गया, नबी या अल्लाह के रूप में नाम दिया गया। तो वो आप मत सोचिए, मतलब डाउट अपना बिल्कुल क्लियर रखिएगा कि ये तो बाद में नाम दिया गया है। तो ईश्वर ने इनको या जो भी आप माने गॉड ने, ऊपर वाले ने इनको संदेश दिया कि आपका जन्म एक नए धर्म की स्थापना के लिए हुआ। बाद में उसी का नाम नबी या अल्लाह उन्होंने रख दिया और ये फिर बाद के कंटेस्ट में चर्चा होने लगे कि नबी या अल्लाह ने इनको एक धर्म के प्रसार की स्थापना के लिए पृथ्वी पर अवतरित किया था। इस प्रकार इनका संपूर्ण जीवन अब क्या है, इस्लाम धर्म में लग गया था। और जिस समय इन्होंने अपना ईस्लाम धर्म का प्रचार प्रसार करना शुरू किया, जो अरब का क्षेत्र है, एक तो ये उपजाऊ लैंड कम है, उसके बाद यहाँ पर अंधविश्वास बहुत मात्रा में था और मूर्ति पूजा बड़े व्यापक मात्रा में होती थी। ठीक है, तो इन्होंने मूर्ति पूजा का विरोध करना शुरू किया। तो इन्हीं के खेमे में, चूँकि जो कुरैशी जनजाति के कुछ लोग थे, वो लोग क्या है, मूर्ति पूजा के पोषक थे और उसी से उनका खर्चा पानी चलता था। इसलिए जब इन्होंने मूर्ति पूजा का विरोध किया तो एक ग्रुप ने इनको जो है वहाँ से बाहर जाने के लिए विवश किया और फाइनली ये वहाँ से, वहाँ अपनी बातों को लोगों को मना ना पाए, स्वीकार न करा पाए अपने धर्म को, इसलिए इनको वहाँ से हटना पड़ा और इनको जो है 28 जून 622 ईस्वी को मक्का छोड़ के मदीना जाना पड़ा। इनको 622 में मक्का छोड़ के कहाँ, मदीना जाना पड़ा। और इनका जो ये मक्का छोड़ के मदीना जाने की घटना है, इसी को हिजरा कहते हैं। इसको क्या कहते हैं? इसको कहते हैं हिजरा। ठीक है, तो ये याद रखिएगा, नेट के लिए इम्पोर्टेंट है कि मोहम्मद साहब का मक्का छोड़ के मदीना जाना क्या कहलाता है? तो मक्का छोड़ के मदीना जाना क्या कहलाता है? हिजरा कहलाता है। और इसी से हिजरी संवत की शुरुआत हुई। और यह हिजरी संवत कब शुरू हुआ? ये हुआ 28 जून 622 ईस्वी को। ठीक है, और यहाँ पर ये जो मदीना है, मदीना में इन्होंने एक मस्जिद की स्थापना कराई। ठीक है, मदीना में क्या किया इन्होंने, एक मस्जिद की स्थापना कराई। और अब जब इन्होंने मस्जिद, मदीना में मस्जिद की स्थापना कराई तो यहाँ पर इनके सिद्धांतों को लोग धीरे-धीरे मानने लगे और वहाँ भी एक नया ग्रुप उभर के सामने आया जो इनसे जो है टक्कर लेने लगा, जिसके कारण इनको 623 के बाद मदीना के क्षेत्र में, मदीना के क्षेत्र में तीन लगातार युद्धों का सामना करना पड़ा। और इन तीन युद्धों के बाद, मैं एक एक का युद्ध आपका नाम बता देता हूँ, इन तीन युद्धों के बाद ही यहाँ पर ये इस्लाम धर्म को स्थापित करने में सफल हुए। जिनमें से अगर हम प्रथम युद्ध की बात करें तो पहला जो युद्ध था वो था बद्रा का युद्ध। कहाँ का, आप लोग इसको नोट कर लीजिएगा, बद्रा का युद्ध, ठीक है, बद्रा का युद्ध ये आपका हुआ मार्च अप्रैल 624 में, ठीक। उसके बाद सेकंड जो युद्ध चला वो हुआ उहुद। कहाँ का? उहुद का युद्ध, उहुद का युद्ध ये चला, मतलब हर साल युद्ध हुए, तीन लगातार साल 625 में। उसके बाद एक चौथा युद्ध, तीसरा युद्ध इनका हुआ, वो हुआ डिच का युद्ध, ठीक है, डिच का युद्ध ये भी चला मार्च अप्रैल 626। तो इस प्रकार ये तीन लगातार युद्धों में इन्होंने विजय प्राप्त की और एन केन प्रकारेण या अपने बाहुबल के बल पर या शक्ति के बल पर इस्लाम धर्म की स्थापना अरब में हुई। और आगे चल के 632 ईस्वी में इनकी क्या हो गई, मृत्यु हो गई। 632 में इनकी मृत्यु हो गई और इनकी मृत्यु हो गई तो अब प्रश्न ये उठता है कि इन्हें इन्होंने जो यह इस्लाम धर्म लागू किया था, इसका उद्देश्य क्या था, इसके कर्तव्य क्या थे इनके, तो उस पर थोड़ी सी चर्चा कर लेते हैं। अब अगर हम इनके कर्तव्यों की बात करें तो ये इस्लाम धर्म में पांच चीज़ों को बहुत महत्व दिया गया था। एक तो कलमा पढ़ना, और उसके बाद प्रतिदिन पांच बार नमाज पढ़ना, रोज़ा आप जानते हैं, हज वही जो है मक्का मदीना की लोग यात्रा करते हैं आप जानते हैं, ज़कात। इन पांच चीज़ों पर बल दिया गया कि जो भी इस्लाम धर्म को पालित करेगा, पालन करेगा, वो इन पांच चीज़ों को उसको मानना पड़ेगा। कलमा, नमाज, रोज़ा, हज और ज़कात। और ज़कात को साधारणतः तीन करों में, ज़कात एक तरह का कर होता है, इसको तीन भागों में हम बांटते हैं। एक होता है सदका, जो कि क्या होता है, ऐच्छिक कर होता है, इच्छा से दिया जाता है। दूसरा होता है ज़कात, यह धार्मिक कर है और मुख्य रूप से धनी जो मुस्लिम होते हैं उन्हीं से लिया जाता है और उनकी आय का एक बटे चालीसवां भाग ज़कात के रूप में लिया जाता है। आप इसको ध्यान से याद रखिएगा, आपके एग्ज़ाम में भी पूछ सकता है कि ज़कात किस प्रकार का कर है। तो ज़कात एक धार्मिक कर है जो धनी मुसलमानों से उनकी आय का एक बटे चालीसवां भाग लिया जाता है, ठीक। और सदका क्या है, सदका एक ऐच्छिक कर है, ठीक। और उसके बाद जो तीसरा कर है वो है उस्र।
उस्र क्या है? आप अगर अनाज उत्पादित करते हैं, उत्पादित अनाज का जो आपका उत्पादन हुआ है, उस उत्पादित अनाज का एक बटे दस भाग उस्र के रूप में ये वसूलते हैं। परंतु एक यहाँ पर क्लॉज लगा है, ये तो है उत्पादित अनाज का एक बटे दसवां भाग जो है उस्र के रूप में वसूला जाता है, परंतु यदि आपने खेती क्या है, खेती में कृत्रिम सिंचाई का प्रयोग किया है, खेत को सींचने के लिए कृत्रिम चीज़ों का प्रयोग किया है, जैसे सिंचाई के लिए ट्यूबवेल या नहर आदि से उन्होंने सिंचाई की है आप लोगों ने, तो वो ले जाके नहर सिंचाई की है, तो उससे आपको उपज का एक बटे बीसवां भाग देना पड़ेगा। ये दो महत्वपूर्ण चीज़ें हैं। अगर स्वतः फसल आपने बो दिया उसके बाद काटने गए तो उत्पादित अनाज अनाज का एक बटे दसवां भाग, परंतु यदि कृत्रिम खेती आपने की है तो उसका आपको एक बटे बीसवां भाग इनको देना पड़ेगा। ठीक है, अब हम थोड़ी सी बात कर लेते हैं कि छः सौ बत्तीस ईस्वी में एडी में जब मोहम्मद साहब की मृत्यु हुई, उसके बाद फिर इस्लाम धर्म का क्या हुआ। ठीक है, ये बहुत महत्वपूर्ण चीज़ है। तो आपको मैं बताता चलूँ कि 632 ईस्वी में जब मोहम्मद साहब की मृत्यु हुई, तब यह यहाँ पर चार मुख्य खलीफा लोग आए, बारी बारी से आए, जिन्होंने इस्लाम धर्म को आगे बढ़ाया। इन्हें उमैया खलीफा के नाम से जाने हैं, जाना जाता है। कुछ लोग इसको उमैयद, उमैयद ऐसे भी, उमैयद ऐसे भी लिखते हैं, उमैयद खलीफा या उमैया वंश के खलीफा के रूप में जानते हैं। इन लोगों ने क्या किया, इनके चार खलीफा थे जो इसको आगे बढ़ाया, जिन्होंने इसको आगे बढ़ाया। उसमें अबू बकर, उमर, उस्मान और अली, ये चार महत्वपूर्ण थे, प्रमुख थे। उसके बाद फिर लगातार अनेक खलीफा आते गए, उनकी चर्चा मैं आगे करता हूँ। ठीक है, और अब ये जो है देखिए 632 में इनकी मृत्यु के बाद उमैयद खलीफाओं ने क्या, जिसमें क्या थे, अबू बक्र, उमर, उस्मान और अली, इन लोगों ने क्या किया, इस्लाम धर्म को आगे की ओर प्रमोट किया। ठीक, और लेकिन जब चौथे खलीफा, यानी कौन पहले खलीफा हो गए अबू बक्र, दूसरे उमर, तीसरे उस्मान, चौथे अली, जब चौथे खलीफा आते हैं तो उसी समय सीरिया का गवर्नर होता है मुआ, मुआविया। सीरिया का गवर्नर कौन है? मुआविया। यह क्या कर देता है, यह विद्रोह कर देता है चौथे खलीफा के खिलाफ छः सौ इकसठ ईस्वी में। ठीक है, और चौथे खलीफा जो है अली, अली की क्या हो जाती है मृत्यु, या अली जो है इसके खिलाफ टिक नहीं पाते हैं और इसमें जो है उनकी मृत्यु हो जाती है विद्रोह में, उनको जो है वो मर जा मृत्यु को प्राप्त हो जाते हैं, ऐसा कह सकते हैं। और इनका बेटा हसन गद्दी पर बैठता है।
चौथे खलीफा चूँकि मुआविया ने विद्रोह किया था और विद्रोह के कारण अली की मृत्यु हुई थी, अतः जब इनका पुत्र हसन को गद्दी पर बैठने की बात आई तो हसन ने पहले ही गद्दी त्याग दी और इस प्रकार क्या हो गया, जो सीरिया का गवर्नर मुआविया था ये बन गया जो है नया खलीफा, ठीक है। और इसने अपना साम्राज्य विस्तार करना शुरू किया और इनका साम्राज्य आपको बता दें कि 750 एडी ईस्वी आते आते यह साम्राज्य बहुत व्यापक हो गया था। इस कारण इन लोगों को मदीना से राजधानी ट्रांसफ़र करके दमिश्क लानी पड़ी, ठीक है। और उसके बाद फिर और आगे चलकर दमिश्क से फिर राजधानी इनकी पुनः परिवर्तित होती है और वह जाती है बगदाद। तो जैसे जैसे इनका साम्राज्य बढ़ता है वैसे वैसे ये लोग राजधानी भी जो है परिवर्तित करते हैं, जिससे अपने शासन को बखूबी बदल सकें। तो पहले मदीना से राजधानी दमिश्क आती है इसके समय में, उसके बाद फिर बाद के काल में दमिश्क से ये राजधानियाँ बदल कर जो है बगदाद आ जाती हैं, ठीक है। और अब आपको बताएं कि जब मुआविया नया खलीफा बनता है तो वो जो है अपने साम्राज्य को विस्तार करता का साम्राज्य का विस्तार करता है। उसी क्रम में बाद में उसके वंशजों में यदीज यजीद नाम का एक व्यक्ति होता है। यजीद से हुसैन, जो आप अभी भी देखते हैं कि ये लगातार ताज़िया निकालते हैं, तो हुसैन से ही उसका ताल्लुक है, हुसैन से ही उसका संबंध है, ठीक है। तो यजीद और हुसैन के बीच करबला के मैदान पे, यजीद और हुसैन के बीच करबला के मैदान में, हुसैन कौन थे? मोहम्मद साहब की पुत्री थी फातिमा, उनका पुत्र था हुसैन। तो यजीद और हुसैन के बीच करबला के मैदान में व्यापक युद्ध होता है, जिसमें हुसैन की मृत्यु हो जाती है। हुसैन की मृत्यु हो जाती है और यजीद जो है विजयी हो जाता है, ठीक है। तो यहीं से ये 750 के आसपास से यह जो इस्लाम दो ग्रुपों में विभाजित हुआ दिखाई देता है, एक शिया के रूप में, एक सुन्नी के रूप में। सुन्नी वाले कहते हैं कि हम जो है वास्तविक वंशज हैं, जो उमैया वंशज हैं, और ये लोग जो है सफ़ेद झंडे का प्रयोग करते हैं। और शिया लोग अब्बासी थे या ये मुआसिब के वंशज थे, और ये लोग जो है काले झंडे का प्रयोग करते हैं। तो इस प्रकार धीरे धीरे इस्लाम धर्म जो है दो ग्रुपों में, शिया और सुन्नी में बढ़ गया। उसका जो कार्य है दो ग्रुपों में बंटने के बाद जो है आज भी आपको पूरे विश्व में शिया और सुन्नी दो गुट आपस में दिखाई देते हैं, जो परस्पर कभी-कभी जो है आपको आक्रामक रूप में भी दिखाई देते हैं, ठीक है। तो ये सब चीज़ें हैं, इनको आप जो है देख लीजिएगा। उसके बाद फिर हम अब अगले वीडियो में ये आपको मोटा-मोटी आपकी समझ बनानी थी कि कैसे मुस्लिम धर्म में का खलीफा कौन था, कैसे कैसे चीज़ें आई। अब हम इसमें अरब आक्रमण पे चर्चा करेंगे, जिससे कि अगले अगले क्लास में, जिससे कि आपको एक बेहतर समझ बन सके। इससे उसको जोड़ लेंगे तो आपको इस्लाम का किस प्रकार उदय हुआ और अरब अरबों का भारत में आक्रमण में क्या भूमिका रही है मुस, मुस्लिम।